Exercise 6.2 question number third. इस बार मैंने ब्लू ब्लू से लिखा है कि थोड़ा अच्छा लगे, अट्रैक्टिव लगे थोड़ा सा, ये तो ब्लैक है। कह रहा है इन फिगर 6.18, कह रहा है if L M, L M मतलब दिस, एल एम पैरेलल है सी बी, पैरेलल है सी बी, इसके दोनों पैरेलल है। जब ये दोनों पैरेलल है तो देखो कौन सा ट्रायंगल बन रहा है हमारे पास, दिस वन। जो ट्रायंगल बन रहा है उसके अंदर देखेंगे हमारे पास, क्योंकि बीपीटी थ्योरम इसमें लगेगी इसके अंदर। कह रहा है कि ये दोनों ना, दिस वन, ये, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला, ठीक है, ये वाला ट्रायंगल, और इसमें क्या है, ये दोनों पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है। और जब ये दोनों पैरेलल है तो दिस अपॉन दिस और दिस अपॉन दिस हो जाएगा बीपीटी से। और इसमें क्या बोला है, एल एन, ये दोनों पैरेलल है तो दिस अपॉन दिस और दिस अपॉन दिस, ये करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं, और ये एग्जाम में आ भी जाता है। ये थर्ड वाला और इसके बाद फोर्थ वाला, वो दोनों इंपॉर्टेंट है, वो दोनों आ जाते हैं, ठीक है। तो हम पहले सॉल्व करते हैं। सॉल्व में हम क्या लिखेंगे, हम किस वाले ट्रायंगल की बात कर रहे हैं सबसे पहले वो लिखना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप जो मर्जी लिख दो, किस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं ये ज़रूरी है। हम कौन से ट्रायंगल की बात करते हैं, in triangle, in triangle A B C, ये लिखना बहुत ज़रूरी है, इन ट्रायंगल ए बी सी, वरना क्या है वो कहाँ टीचर ढूंढेगा, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, ऐसी थोड़ी कहीं पे भी उठा के कर दिया वो ढूंढते रहो भाई ढूंढते रहो, ये नहीं होता, ठीक है। एल एम पैरेलल है, इसके अंदर क्या है, एल जो दे रखा है वही है हमारे पास, एल एम पैरेलल है सी बी, ठीक है, ये दोनों पैरेलल है हमारे पास, ठीक है। जब ये दोनों पैरेलल है तो क्या होता है, दिस अपॉन दिस और दिस अपॉन दिस, यानी हमारे पास A M, A M, A M, A M, A M, A M, A M की पहले ये वाला लिखते हैं दिस अपॉन दिस, क्योंकि ये दोनों में, ये जो लाइन है दोनों में आएगी, तो ए एल, ए एल अपॉन में एल बी एल सी, दिखाई कम दे रहे क्या, L C, A L upon में एल सी किसके बराबर होगा, ए एम अपॉन में, ए एम अपॉन में M B, M B. Reason क्या देंगे, by B P T, B P T basic proportionate theorem, ये लिखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसके मार्क्स काट लेंगे, ठीक है। अच्छा, इसको इक्वेशन फर्स्ट दे दो। अब हम देखेंगे कौन से ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल ए सी डी, यहाँ लिखते हैं इन ट्रायंगल, स्पेस हो पाएगा, in triangle A C D, in triangle A C D, A C D में क्या है, एल एन पैरेलल है सी डी, ये लिखा हुआ है साफ साफ, एल एन पैरेलल है सी डी, ये हमें गिवन है। अगर ये गिवन है तो आप समझ ही गए कि ये दोनों पैरेलल है, तो दिस अपॉन दिस और दिस अपॉन दिस, यानी कि ए एल, कैमरे में यह नहीं आ रहा, यहाँ से यहाँ लिख लेता हूँ, ये दोनों पैरेलल है, अगर ये दोनों पैरेलल है, इसके बाद इसके बाद यहाँ उठा लेना, ये दोनों पैरेलल है, अगर पैरेलल है तो ए एल, ए एल अपॉन में एल सी इक्वल टू में ए एन अपॉन में ए एन अपॉन में एन डी। सेकेंड इक्वेशन यहाँ लिखेंगे by B P T, B P T theorem, basic proportionate theorem. अब हमारे पास क्या पता लग रहा है कि यानी यहाँ पे ए एल अपॉन में L C, A L upon में एल सी, जब ये दोनों बराबर हैं तो क्या ये दोनों बराबर नहीं होंगे? जब ये दोनों बराबर हैं तो ये दोनों बराबर नहीं होंगे? होंगे। देखो ना आप, ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, और मैं कह रहा हूँ ये दोनों इक्वल हैं। जब ये दोनों इक्वल हैं तो ये भी इक्वल होंगे, है ना। तो from equation first and equation second, equation first और इक्वेशन सेकंड से क्या मिला मेरे को? ए एम अपॉन में एम बी, ए एम अपॉन में एम बी, ए एम अपॉन में एम बी, और क्या हुआ हमारे पास ए एन, ए एन अपॉन में एन डी। आया आंसर? नहीं, अभी नहीं पहुंचे। ए एम ए एन तो मिल रहा है लेकिन ये दोनों नहीं मिल रहा। अब देखेंगे हमारे कंडीशन में क्या कह रहा है, दिस हमें ए बी लाना है। अगर हमें ए बी लाना है तो अगर हम ध्यान से देखेंगे हम पहुंचेंगे कैसे। ऐसा नहीं है कि मैं आपको बता दूं अभी, मुझे पता क्या करना है, प्लस वन करना है, हो जाएगा आराम से। लेकिन क्यों प्लस वन करना है उसको देखते हैं पहले। अगर हम देखेंगे ए एम में अगर एम बी ऐड करेंगे, ए एम में एम बी ऐड करेंगे तो ए बी हो जाएगा। हाँ भाई हो जाएगा, ए बी पूरा जाएगा। अगर मैं ए, ए एन में, ए एन में एन डी ऐड करूंगा तो ए डी हो जाएगा, ए डी जो मेरे को ए डी चाहिए वो भी हो जाएगा। अच्छा, अगर मैं अभी ऐड करूंगा तो ऊपर वाला, क्योंकि प्लस वन करते हैं एलसीएम ऊपर जाएगा, ऊपर वाला चेंज होगा, लेकिन ऊपर वाला तो मेरे को सेम है ही, इसलिए मुझे रेसिप्रोकल करना पड़ेगा। क्या पड़ेगा ना, रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल का मतलब समझ आता है, उल्टा कर देना, प्रोकल, रेसिप्रोकल कर देंगे ए एम बी अपॉन में ए एम इक्वल टू में एन डी अपॉन में ए एन। यहाँ तक पहुँचे। यहाँ से पता क्यों करा मैंने, क्योंकि अगर मैं प्लस वन करूँगा तो बदल जाएगा। इसको प्लस वन करने के बाद फिर से रेसिप्रोकल कर देंगे, ठीक है। ऐड वन बोथ साइड, दोनों तरफ वन ऐड कर दो तो क्या हो जाएगा, एम बी, एम बी अपॉन में ए एम प्लस वन। अच्छा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, एन डी अपॉन में ए एन प्लस वन। अब दोनों में प्लस वन करेंगे। अब हम यहाँ पे इरेज कर देते हैं इसको, इसको नोट कर लेना।
अब जब मैं यहाँ पे ऐड करूँगा तो यहाँ पे देखो ये जो चीज़ है ऊपर चलेगा, एलसीएम लेगा ना, ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, नीचे वन मान लो, वन मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये होता है एम बी प्लस में A M, M B plus up plus में A M, A M upon में ए एम। देखो मैंने क्या करा, इसको मल्टीप्लाई करा, ए एम आ गया। जब ये दोनों मल्टीप्लाई में उतरते हैं तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाता है, ये इधर मल्टीप्लाई हो गया, वो उधर मल्टीप्लाई हो गया, तो ये हो गया एम बी और ये ए एम। सेम प्रोसेस इसके साथ भी करना है, ए एन ए एन ये मल्टीप्लाई में होता है तो एन डी एन डी प्लस में अगला वाला बताना क्या होगा, ए एन ए एन, ठीक है। अब देखो एम बी प्लस में ए एम, एम बी प्लस में ए एम, पूरा ए बी हो गया कि नहीं हो गया, ए बी और ए एम तो नीचे था ही, और यहाँ पे हो गया हमारे पास एन डी प्लस में ए एन, यानी हो गया हमारे पास ए डी अपॉन में ए एन। अगेन रेसिप्रोकल कर दो तो आंसर मिल जाएगा आपको सेम टू सेम। देखो अगेन रेसिप्रोकल यानी ए एम अपॉन में ए बी इक्वल टू में ए एन अपॉन में ए डी, सेम वही आ गया। देखो ए एम अपॉन में A B, A N upon में ए डी, हैंस प्रूव। बस बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ है नहीं क्वेश्चन के अंदर, बस आपको क्या करना है, this upon this, this upon this, एक ये लिया है, इसके अंदर भी लिया है, दूसरे वाले में भी this upon this, this upon this, दोनों में आ रहा है, ए एल अपॉन में एल सी दोनों में आ रहा है। अगर ये दोनों में आ रहा है तो ये बराबर हो जाएगा, जैसे मैंने करा आपको सेम टू सेम। बहुत ईजी क्वेश्चन है, अगर इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करोगे तो मेरे ख्याल से एक बार करोगे, दूसरी बार तो अपने आप ही हो जाएगा। लिख लिख के प्रैक्टिस करना, बच्चे क्या करते हैं ना, वो कर लेते हैं खाली इसको क्या रीड करके चले जाते हैं, रीड करके जाओगे भूल जाओगे एग्जाम में। इसको लिख लिख के प्रैक्टिस करना, लिख लिख के जितनी थ्योरम ये सब है लिख लिख के प्रैक्टिस करना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ करते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ आगे बढ़ते हैं। अच्छा, हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हमें क्या बोला गया है, कह रहा है कि फिगर दे रखा है वन, अ, सिक्स पॉइंट वन नाइन, ये रहा फिगर है हमारे पास। कह रहा है डी ई पैरेलल है, डी ई पैरेलल है ए सी, ये इसके पैरेलल है। अच्छा, मैं इसको रेड कलर से इंडिकेट कर देता हूँ, साफ साफ नीट एंड क्लीन दिखाई दे। डी ई, डी ई मतलब ये रहा, ये रहा, ये वाला, ये, ये डी ई किसके पैरेलल है, डी ई पैरेलल है ए सी। इसको डार्क लाइन से आपको साफ साफ दिखाई दे कि हम किसकी बात कर रहे हैं, ये रही लाइन, ठीक है।
अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो आपको पता ही लग गया, पहले हम आधा करते हैं ये वाला पार्ट, फिर बाद में ये वाला करते हैं। अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो साइड सेम प्रोपोर्शन में होगी बाय बीपीटी थ्योरम, पता ये तो कर ही रखा है। तो हम किसकी बात कर रहे हैं, इन ट्राय-, अच्छा मैंने ये भी बोला है कि हम किस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं वो भी पहले लिखना है। हम कौन से ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, इन ट्रायंगल ए बी सी। किसकी बात कर रहे हैं, ए बी सी, समझ में आ रहा है ना। In triangle A B C, A B C, ठीक है, in triangle A B C, A B C. अब इसके अंदर क्या दे रखा है हमें, डी ई पैरेलल है, डी ई पैरेलल है ए सी, डी ई पैरेलल है ए सी, ये दोनों पैरेलल है। अगर ये दोनों पैरेलल होते हैं, ये तो हमें गिवन दे रखा है, अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो दिस अपॉन दिस, यानी कि बी डी अपॉन में डी ए किसके बराबर होगा, बी ई अपॉन में ई सी। रीजन क्या देंगे आप इसका, by B P T theorem, basic proportionate theorem, इसको नंबर वन से दे लेंगे, ठीक है। अब हम सेकंड पार्ट करें, इन ट्रायंगल, सेकंड पार्ट नहीं मतलब सेकंड के बारे में, इसके बारे में बात करेंगे। अब हम करते हैं डी एफ पैरेलल है ए ई, डी एफ यानी कि हमारे पास ये रहा डी एफ, किसके पैरेलल है, ए ई के पैरेलल है, ये रहा ए ई। हम किस, मैंने आपको बोला था कि हम जिसकी बात करेंगे उस ट्रायंगल का नाम लिख देंगे पहले। हम किस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, in triangle, in triangle A B E की बात कर रहे हैं, in triangle A B E, A B E, A B E कहाँ पे है, ये रहा। अब ये दोनों पैरेलल हैं, हमें गिवन है डी एफ पैरेलल है ए ई। बहुत इजी क्वेश्चन है, ये तो हमें दे रखा है, गिवन है। अगर देखो किसी ट्रायंगल में ये दोनों, इस ट्रायंगल में ये दोनों पैरेलल हैं, अगर ये पैरेलल है तो साइड सेम प्रोपोर्शन में होगी, यानी कि बी डी अपॉन में D A, B D upon में डी ए, बी एफ, देखो ये है ना बी एफ, इस यही तो लाइन है यहाँ पे, B F, B F upon में E F, sorry F E, E F लिखो, एफ ई लिखो, एफ ई लिखो, जो ऐसा इन्होंने एफ ई लिखा था हम भी एफ ई लिखते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं ऐसे तो। By B P T, by B P T, basic proportionate theorem. अब हम करेंगे from first and second. From first और सेकंड से क्या पता लगेगा, देखो जब ये और ये दोनों इक्वल है तो ये दोनों इक्वल होगा कि नहीं होगा, होगा। ये और ये इक्वल है तो ये दोनों भी इक्वल होगा, यही मुझे प्रूफ करना है। देखो देखो बी एफ, बी एफ अपॉन में ई, ई एफ ई, हम हम लिख देंगे from equation first and equation second. First और इक्वेशन सेकंड से हमें क्या मिल रहा है, है ना, ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है, ये, ये आपस में बराबर है, ये आपस में बराबर है। जब ये इस, ये दोनों बराबर हैं तो ये दोनों भी तो बराबर होंगे। From equation first and second से पहले आप ये लिखो क्योंकि ये पहले लिखा हुआ है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, बी एफ अपॉन में एफ ई बराबर होगा ई बी ई बराबर है E C. Hence prove, hence prove, ये हमें प्रूफ करना था। बस सिंपल सा क्वेश्चन है, ये एग्जाम में कई बार आ चुका है, इसको देख लेना और प्रैक्टिस कर लेना, बहुत ईजी है। इससे पहले वाला भी आ चुका है। क्वेश्चन फिफ्थ देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन फिफ्थ में क्या बोला है, कह रहा है इन फिगर 6.20, ये फिगर 6.20 है, कह रहा है डीई पैरेलल है O Q, D D E, D E है कहाँ यहाँ पे, ये रहा डीई, ये रहा डीई, किसके पैरेलल है, ओ क्यू के। ओ क्यू, ओ क्यू हमारा कहाँ है, ये रहा। अगर हम इसको इंडिकेट नहीं करेंगे ऐसे तो हम समझ नहीं पाएंगे। ये रहा। अब देखो ये यहाँ से लाइन ये रही और यहाँ से लाइन ये रही, ये किस ट्रायंगल के अंदर आ रहा है, ध्यान से देखो, ये आ रहा है पी ओ क्यू या पी क्यू ओ, कुछ भी लिख लो आप नाम, पी ओ क्यू या पी क्यू ओ। अच्छा, अब ये दोनों जब पैरेलल है तो साइड सेम प्रोपोर्शन में होगी कि नहीं होगी, देखो यहां तक होगा ये, this upon this and this upon this. अब हम क्या कहते हैं, इन सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे इन ट्रायंगल पी ओ क्यू, ये लिखना बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं लिखोगे पी ओ क्यू की बात हो रही है तो टीचर इतने सारे ट्रायंगल में कहाँ ढूंढेगा, इतने सारे ट्रायंगल है। सबसे पहले लिखेंगे in triangle, in triangle P O Q. Simple सी बात, जैसे आपने लिखा in triangle P O Q, teacher यहाँ देखेगा पी ओ क्यू की बात कर रहे हैं। फिर इसके अंदर ये दोनों पैरेलल हैं, ये हमें दे रखा है डी ई पैरेलल है ओ क्यू, ये हमें गिवन है। जब हमें गिवन है, ये हमें ये गिवन है, तो हमारे पास ये दोनों पैरेलल है तो ये सेम प्रोपोर्शन में होगा, सेम प्रोपोर्शन में यानी कि पी डी, पी डी अपॉन में डी ओ इक्वल टू में A P E, P E upon में ई क्यू। रीजन क्या देखेंगे, by B P T theorem. First, इसका फर्स्ट पार्ट देंगे। सेम इसी तरीके से हमारे पास डी एफ, डी एफ ये रहा, डी एफ ये रहा, डी एफ पैरेलल है ओ आर, ये इसके पैरेलल है ओ आर, ये दोनों पैरेलल है, यानी ये जब ये दोनों पैरेलल है तो दिस अपॉन दिस और दिस अपॉन, ये वाले ट्रायंगल का यूज होगा ना, ये देखो ये वाले ट्रायंगल का, ऑब्वियसली बात है इस वाले ट्रायंगल का यूज होगा जब वो दोनों पैरेलल है। तो हम लिखेंगे in triangle, in triangle P O R, P O R, P O R, P O R में हम देखेंगे क्या कि ये दोनों पैरेलल है, ये हमें तो दे रखा है डी एफ पैरेलल है ओ आर, ये हमें गिवन है। जब हमें ये गिवन है, अच्छा ये हमें गिवन है तो हम क्या लिखेंगे, ये दोनों पैरेलल हैं, ओ सेम प्रोपोर्शन में है, पी डी अपॉन में D O, P F upon में F R, P एफ अपॉन में एफ आर, इसको दे देंगे सेकंड नंबर और देंगे बाय बी पी टी। ये लिखना जरूरी है कि किसके थ्रू हो रहा है, बेसिक प्रोपोर्शनेट थ्योरम। अगर ये इसके इक्वल हो रहा है तो हमें लिखना पड़ेगा ये है बीपीटी थ्योरम से हो रहा है। अब देखो ये वाला साफ साफ पता लग रहा है ना, ये दोनों बराबर है, ये दोनों बराबर है, ठीक है, ये इसके इक्वल है, देखो इधर वाला, तो ये दोनों भी तो इक्वल होगा। तो from, from equation first and equation second, इससे मुझे पता लगता है कि पीई, पीई अपॉन में ई क्यू बराबर है पी अपॉन में ई क्यू बराबर है पी एफ, पी एफ अपॉन में F R, F R, F R, ठीक है। पीई यानी कि दिस, ये रहा दिस, इसको रेड कलर से करते हैं थोड़ा सा, एक सेकेंड, देखो ये रहा, ये रहा दिस अपॉन दिस हो जाएगा दिस, देखो पीई अपॉन में एफ आर। अब ये हो रहा है, अब देखो ये जब ऐसा हो रहा है कि ये इसके अपॉन में, ये इसके अपॉन में, ये हो रहा है ना, देखो ये रहा, यहाँ से ये रहा, ये अपॉन में ये हो गया और ये अपॉन में ये, देखो ये रहा पी ई अपॉन में ई क्यू, पी अपॉन में ई क्यू और पी एफ अपॉन में एफ आर। जब ऐसा होता है तो ये तो तभी होता है जब ये दोनों पैरेलल होता है, जब यानी ई एफ पैरेलल है Q R, E F parallel है क्यू आर हो गया। लेकिन ये कब होता है ये, by converse of B P T theorem, क्योंकि कन्वर्स क्या बताती है कि साइड सेम प्रोपोर्शन में है तो Triangles में ये लाइंस पैरेलल होगी, अगर साइड सेम प्रोपोर्शन में है तो ये पैरेलल होगा by converse of BPT theorem. Converse बताती है हमें ये, यहाँ बीपीटी मत लिख देना, बीपीटी लिख दोगे तो गलत हो जाएगा, बीपीटी थोड़ी बताती है, ठीक है। कन्वर्स ये उसका उल्टा बताता है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी थ्योरम। बस ये क्वेश्चन है हमारे पास, ये भी एग्जाम में आ जाता है, कम आने के चांस है लेकिन आ जाता है ये भी।